अस्सलाम वालेकुम। बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग वर्चुअल क्लासरूम में मैं Syed Mohammad Hussain आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, आज हम जमात आठवीं मज़मून तारीख़ सबक नंबर सात Thareek Adm-e-Tauon का मुतालिया करने जा रहे हैं। इससे पहले हम सबक नंबर छः के बारे में मालूमात हासिल कर चुके हैं। बच्चों, हमने सबक नंबर छः में कुछ बातों का मुतालिया किया था, जिसमें अहम नुकात जो थे, तदरीसी नुकात, वो ये थे कि किस तरह कौमी जमात का क़याम हुआ, कौमी जमात की जो चार नुकाती प्रोग्राम है उसके ऊपर अमल होने लगा। इसी तरह तक़सीम बंगाल और अंग्रेज़ों की पॉलिसी फूट डालो और हुकूमत करो किस तरह काम कर रही थी, ये तमाम चीज़ें हमने देखी। उसके साथ साथ हमने इंतहा पसंद और एतदाल पसंद जो अलग अलग दो ग्रुप थे इनके बारे में हमने मालूमात हासिल की। मुस्लिम लीग का क़याम किस तरह हुआ, मोरले मंटो क़ानून के बारे में हमने मुतालिया किया और पहली आलमी जंग और भारत। इसी तरह हमने लखनऊ मुआहिदा और मॉन्टेगो चेम्सफोर्ड क़ानून के बारे में सबक नंबर छः में हम मुतालिया कर चुके हैं। आज हम सबक नंबर सात Thareek Adm-e-Tauon का मुतालिया करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Thareek Adm-e-Tauon 1920 से 1947 तक के आज़ादी की तहरीक का दौर अहद गांधी के नाम से जाना जाता है, यानी गांधी जी के दौर के नाम से मशहूर है। 1920 में लोकमान्य तिलक की मौत के बाद कौमी तहरीक की बागडोर महात्मा गांधी के हाथ में आ गई। गांधी जी ने सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह जैसी कदरों की बुनियाद पर तहरीक आज़ादी को नई सिमत अता की। गांधी जी की बाक़यादत बाअसर क़यादत में इस तहरीक को वसअत मिली और भारत की जंग आज़ादी के एक नए बाब की शुरुआत हुई, उसका एक नया आगाज़ हुआ। गांधी जी ने तीन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा जोर दिया है। सबसे पहले है सत्य, उसके बाद अहिंसा और सत्याग्रह, इससे जो है आज़ादी की तहरीक पूरी तरह से गांधी जी के हाथ में आ गई। अब हम जानते हैं कि गांधी जी हिंदुस्तान में आने से पहले उन्होंने अफ्रीका में भी एक तहरीक चलाई थी, वो क्या थी? जनूबी अफ्रीका में गांधी जी की कारकर्दगी। अठारह सौ तिरानवे में वकालत के काम से गांधी जी जनूबी अफ्रीका गए। जनूबी अफ्रीका बरतानिया की नौआबादियात थी, यानी वहाँ पर भी जनूबी अफ्रीका में भी जिस तरह अंग्रेज़ हिंदुस्तान में हुकूमत कर रहे थे, उसी तरह वहाँ पे भी उनकी कुछ नौआबादियात क़ायम हो गई थी। सनत और उल्फत, कारोबार और तिजारत नीज़ दीगर नौकरियों के सिलसिले में वहाँ कई भारतीय बस गए थे। वहाँ के भारतीय अवाम के साथ मुजरिमों जैसा सलूक किया जाता, जगह जगह इनकी बेइज्जती की जाती। 1906 में हुकूमत ने एक फरमान जारी किया जिसकी रूह से सियाह फोम को शनाख्ती कार्ड रखना ज़रूरी था और इनकी आज़ादी पर पाबंदी लगाई गई थी। इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ गांधी जी ने सत्याग्रह का रास्ता अपनाकर वहाँ के लोगों को इंसाफ दिलाया। तो बच्चों, जो तहरीक जो पहले अफ्रीका में शुरू की थी गांधी जी ने, कि वहाँ पर जो गोरे और काले, सियाह फोम मतलब जो काले लोग थे, जैसा आपको यहाँ पे तस्वीर में दिखाई दे रहा है कि इनके लिए वहाँ पे एक शनाख्ती कार्ड यानी एक आईडी रखना ज़रूरी हो गया था और उनके ऊपर बहुत सारी पाबंदियाँ आयद की गई थी। तो इसका जो है गांधी जी ने सख्त मुखालिफत की और जो 1906 में जो फरमान निकला हुआ था इसके ख़िलाफ़ गांधी जी ने सत्याग्रह किया और वहाँ के लोगों के लिए, अफ्रीका के लोगों के लिए उन्होंने सत्याग्रह का रास्ता अपनाकर उन लोगों को इंसाफ दिलाया। तो ये जो अफ्रीका में जो गांधी जी ने जो काम किया, इसके चर्चे जो है सारी दुनिया में होने लगे। हिंदुस्तान में भी ये तमाम चीज़ें जो है गांधी जी के ताल्लुक़ से मशहूर हो गई और ऐसा लगने लगा कि अगर गांधी जी हिंदुस्तान आए और यहाँ के आज़ादी की बागडोर संभालें तो यहाँ के हमको आज़ादी मिल सकती है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गांधी जी भारत में आमद हुई, गांधी जी की भारत में आमद। 9 जनवरी 1915 को गांधी जी जनूबी अफ्रीका से भारत लौटे।
रुकन कौंसिल गोपाल कृष्ण गोखले के मशवरों से उन्होंने पूरे मुल्क का दौरा किया। आम लोगों का दुख और बदहाली देखकर वो गमगीन हो गए। जब हिंदुस्तान आए तो उनके कहा जाता है कि जो राजनीतिक गुरु थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो उन्होंने गांधी जी को कहा कि पहले आप पूरे मुल्क का जायज़ा ले लो, क्या हालात है मुल्क में। इसलिए फिर गांधी जी ने क्या किया, पूरे मुल्क का एक दौरा किया और जगह जगह जाने लगे। वो लोगों के जो दुख और बदहाली है, परेशानियां हैं, गम है, उनको देख के बहुत उसका दुख होने लगा और मुल्क की खिदमत का उन्होंने क्या किया, अहद किया। वो अहमदाबाद में साबरमती के किनारे एक आश्रम में रहने लगे। आम लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए उन्होंने सत्याग्रह का रास्ता अपनाया। तो गांधी जी ये तमाम चीज़ों से बहुत मुतासिर हुए और उन्होंने अपना जो ज़िंदगी है वो क्या कर दी, खिदमत के लिए वक्फ़ कर दी, मुल्क की खिदमत के लिए उन्होंने वक्फ़ कर दी। अहमदाबाद में जो साबरमती आश्रम है वहाँ पर वो रहने लगे, उन्होंने सत्याग्रह का रास्ता अपनाया। सत्याग्रह का फ़लसफ़ा। अब ये सत्याग्रह का फ़लसफ़ा क्या है? गांधी जी ने सत्याग्रह के नए तरीक़ेकार से अवाम को मुतारिफ़ करवाया। यानी सत्याग्रह क्या होता है इसके बारे में लोगों को बताया, सत्याग्रह का मतलब क्या है। सत्याग्रह मतलब सच्चाई और इंसाफ के लिए एहतजाज करना, जिसको कहेंगे प्रोटेस्ट करना। नाइंसाफ़ी करने वाले शख्स को सब्र और अदम तशद्दुद के रास्ते से सच्चाई और इंसाफ का एहसास दिलाना। तशद्दुद नहीं था, यानी मारपीट नहीं करना था, बल्कि जो गलत काम कर रहा है उसको इस बात का एहसास दिलाना, सब्र करना, अदम तशद्दुद से काम लेना और सच्चाई और इंसाफ के रास्ते से उसको इस बात का एहसास दिलाना, ये गांधी जी की सत्याग्रह का मकसद था। इनके ख़यालात में तब्दीली लाना सत्याग्रह का असल मकसद था। गांधी जी की तालीम थी कि सत्याग्रह करने वालों को तशद्दुद और झूठ से परहेज़ करना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए और तशद्दुद नहीं करना चाहिए, यानी मारपीट जो होती है, झगड़ा फसाद, ये सब चीज़ें से दूर रहना चाहिए। आगे चलकर न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया के कई ममालिक के अवाम ने नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ सत्याग्रह करना शुरू किया। तो गांधी जी ने जो काम शुरू किया था ये अलग मुल्कों ने भी जो है उसको अपना लिया और जहाँ पर भी नाइंसाफ़ी हो रही थी उसके मुखालिफत करने के लिए सत्याग्रह का रास्ता उन्होंने अपनाया। अमेरिका के सियाह फोमों के हुकूक़ की खातिर जद्दोजहद करने वाले मार्टिन लूथर किंग और जनूबी अफ्रीका के नेल्सन मंडेला पर भी गांधी जी के सत्याग्रह के तरीक़े का असर पड़ा। तो देखो अभी हिंदुस्तान के साथ साथ जो अमेरिका में जो जो काले लोग हैं, जो सियाह फोम जिसको कहते हैं, इनके ऊपर जो नाइंसाफ़ी होती थी तो वहाँ के जो लीडरान थे जैसे मार्टिन लूथर किंग है और अफ्रीका के एक लीडर हैं जिनका नाम है नेल्सन मंडेला। इन्होंने भी जो है गांधी जी की रास्ते पर चलते हुए सत्याग्रह का तरीक़ा अपनाया। सत्याग्रह के रास्ते के ऊपर चलते चलते अब कई जगह सारे मुल्क के अंदर जो है सत्याग्रह होने लगे, जिसके अंदर जो अहम सत्याग्रह एक नाम है चंपारण सत्याग्रह। बिहार के इलाके चंपारण में बागात के अंग्रेज़ मालकान की जानिब से भारतीय किसानों पर नील की काश्त करने की सख्ती की जाती थी। यानी अंग्रेज़ उनको सिर्फ एक ही तरह की काश्त के लिए, एक ही तरह की फ़सल उगाने के लिए कहा करते थे। तो इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ जो वहाँ के किसान थे उन्होंने सत्याग्रह किया। भारतीय किसानों पर नील की काश्त करने की सख्ती की जाती थी और जो तयशुदा दामों में नील के बागात के मालकान को फ़रोख्त करने की सख्ती की वजह से वहाँ के किसानों का बहुत नुकसान हो रहा था, माशी नुकसान हो रहा था, पैसे के एतबार से जो है बहुत नुकसान हो रहा था। तो 1917 में गांधी जी चंपारण गए और चंपारण के किसानों को मुत्तहिद किया और वहाँ पे सत्याग्रह शुरू हुआ। सत्याग्रह के तरीक़े से एहतजाज किया गया या प्रोटेस्ट किया गया। भारत में गांधी जी की पहली लड़ाई कामयाब हुई और किसानों को इंसाफ मिला। तो ये जो सत्याग्रह था ये कामयाब हुआ और किसानों के साथ इंसाफ हुआ। चंपारण सत्याग्रह की कामयाबी के बाद हिंदुस्तान में अलग अलग जगह पर सत्याग्रह होने लगा, जिसमें अहम है सत्याग्रह।
खेड़ा।
गुजरात का ज़िला खेड़ में मुतअद्दिद बार कहत पड़ने की वजह से फसलों की हालत इंतहाई ख़राब हो गई थी। बार बार कहत पड़ रहा था, एक साल, दो साल, तीन साल, और वहाँ के किसानों की हालत ख़राब हो गई थी, फसलों की हालत ख़राब थी। इसके बावजूद क्या करती थी सरकार यानी अंग्रेज़ जबरन लगान वसूल किया करते थे। गांधी जी ने किसानों को मशवरा दिया कि वो लगान अदा न करें। तब मुकामी किसानों ने 1918 में ज़िले में लगान अदा न करने की तहरीक चलाई।
खेड़ा।
गांधी जी ने इस तहरीक की क़यादत कबूल की और बहुत जल्द सरकार को लगान माफ़ करना पड़ा। तो जो इसकी जो क़यादत थी यानी सत्याग्रह गांधी जी की क़यादत में शुरू हुआ और सरकार को लगान माफ़ करना पड़ा।
अहमदाबाद में मिल मज़दूरों की जद्दोजहद।
पहली आलमी जंग के दौरान महंगाई में बेतहाशा इजाफ़ा हो गया था। हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं कि हिंदुस्तान को जो है पहली जंग में बराह रास्त नहीं बल्कि अंग्रेज़ हमारे ऊपर हुकूमत कर रहे थे, इसलिए ज़बरदस्ती शामिल होना पड़ा था और यहाँ पे बहुत महंगाई बढ़ चुकी थी। मिल मज़दूरों की तनख्वाहों में इजाफ़े का मुतालबा किया। मिल के मज़दूर जो थे, मिलों में काम करने वाले, वो तनख्वाह बढ़ाने की बात कर रहे थे, लेकिन मिल के जो मालकान थे उन्होंने ये बात ठुकरा दी। गांधी जी ने मशवरा दिया कि मज़दूरों ने भूख हड़ताल करनी चाहिए। तो इसलिए जो है वहाँ के जो वर्कर थे, मज़दूर थे, उन्होंने क्या किया, काम बंद किया और भूख हड़ताल की और काम बंद हो गया। भूख हड़ताल में गांधी जी भी इनके साथ थे। ये तमाम जितने मज़दूर थे इनके साथ गांधी जी भी उस भूख हड़ताल में शामिल हुए। आखिरकार मिल मालकान को पसपा होना पड़ा और उन्होंने मज़दूरों की तनख्वाहों में इजाफ़ा किया। तो इस तरह जो है अहमदाबाद के मज़दूरों को भी इंसाफ मिला, उनकी तनख्वाहें बढ़ी और फिर एक बार सत्याग्रह के रास्ते से जो लड़ाई लड़ी गई उसके अंदर गांधी जी को और तमाम मज़दूरों को फ़तेह हासिल हुई। उसके बाद है रोल्ट एक्ट के ख़िलाफ़ सत्याग्रह। पहली आलमी जंग में भारतीयों ने बरतानिया का साथ दिया। बरतानियों को लगता था कि जंग के ख़ात्मे के बाद भारतीयों के मफाद में फ़ैसले किए जाएंगे और ज़िम्मेदारियां निज़ाम हुकूमत क़ायम किया जाएगा। भारतीयों को ऐसा लग रहा था कि क्या हो जाएगा, एक हुकूमत क़ायम हो जाएंगी और अंग्रेज़ जो है यहाँ की हुकूमत हमारे पास हमारे हवाले करके चले जाएंगे। भारतीय अवाम में बढ़ती हुई कीमतें, बढ़ते हुए टैक्स वगैरह माशी और समाजी वजूहात की बिना पर अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ बेइत्मीनानी बढ़ती जा रही थी। लोग परेशान थे, टैक्स की वजह से परेशान थे, माशी नुकसान हो रहा था, ये तमाम चीज़ें जो है होने लगी। इस बेइत्मीनानी पर क़ाबू पाने और इसमें तदारुक के लिए अंग्रेज़ हुकूमत ने सिडनी रोल्ट नामी अफसर को सदारत में एक कमेटी बनाई। अंग्रेज़ों ने एक अफसर जिसका नाम था सिडनी रोल्ट, उसकी सदारत में एक कमेटी बनी। इस कमेटी ने 17 मार्च 1919 को हुकूमत ने मरकज़ी मुक़न्निना में भारतीय अरकान की मुखालिफत की। भारतीय अरकान की मुखालिफत के बावजूद नया क़ानून बनाया जिसे रोल्ट एक्ट कहते हैं। यानी उसके अंदर जितने भारत के मेम्बरान थे ये तमाम लोग उसकी ख़िलाफ़ थे उस कमेटी के, और उस बात को नहीं मान रहे थे, लेकिन फिर भी जो है उन्होंने ये क़ानून बनाया। इसे कहते हैं रोल्ट एक्ट। इस क़ानून की रू से हुकूमत को इख्तियार दिया गया कि वो किसी भी भारतीय को बिला तहकीक गिरफ़्तार करके अदालती कार्रवाई के बग़ैर जेल में बंद कर सकती है। यानी किसी को भी उठाएंगे, जेल में डाल देंगे, उसके ऊपर अदालती कार्रवाई की जाएगी बिला तहकीक।
इसी कानून के मुताबिक दी हुई सज़ा के ख़िलाफ़ अपील करने पर भी पाबंदियाँ लगा दी गई और इसके ख़िलाफ़ वो कोर्ट में भी नहीं जा सकता। इस कानून को भारत ने काला कानून के नाम दिया। इस काले कानून के ख़िलाफ़ मुल्क भर में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई। इस कानून की मजम्मत में गांधी जी ने सत्याग्रह का फ़ैसला लिया और 6 अप्रैल 1919 को रोल्ट एक्ट के ख़िलाफ़ मुल्क भर में हड़ताल करने की अपील की। इस अपील पर भारतीय अवाम ने बड़े पैमाने पर साथ दिया। जलियांवाला बाग कत्लेआम। रोल्ट एक्ट के ख़िलाफ़ एहतजाज ने पंजाब के इलाके में शिद्दत इख्तियार कर ली और अमृतसर इस तहरीक का मरकज़ बन गया। हुकूमत ने ज़ालिमाना कार्रवाई जारी रखी। गांधी जी के पंजाब दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। जनरल डायर ने अमृतसर में जलसों पर पाबंदी आयद कर दी। अमृतसर की हड़ताल की वजह से डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल जैसे अहम रहनुमाओं को गिरफ़्तार किया गया। यानी अमृतसर में तमाम जलसों के ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी। इस वाक़े की मज़म्मत में तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में बैसाखी के त्यौहार के मौके पर एक जलसा मुनक़्क़िद किया गया। इस वक्त जनरल डायर फ़ौज की गाड़ियाँ लेकर वहाँ आया। जलियांवाला बाग के मैदान से निकासी का एक रास्ता था जो बहुत तंग था। अंग्रेज़ों ने इसे घेर लिया और बग़ैर किसी पेशगी इत्तला के इस जलसे में शिरकत निहत्थे लोगों पर वहशियाना अंदाज में गोलियाँ चलाई। तकरीबन 1600 गोलियाँ चलने के बाद असला ख़त्म होने पर यह फायरिंग बंद की गई। इस कत्ले-आम में तकरीबन 400 मर्द और औरतें हलाक हुई और बेशुमार अफराद ज़ख्मी हो गए। फायरिंग के बाद कर्फ्यू नाफिज करने की वजह से ज़ख्मियों को फौरी इलाज भी न हो सका। पंजाब में फ़ौजी क़ानून नाफिज करके हुकूमत ने कई लोगों को जेल में डाल दिया। इस कत्ले-आम का ज़िम्मेदार पंजाब का हाकिम माइकल अडवायर था ओडवायर था। मुल्क भर में इस वाक़े की मजम्मत की गई। कत्ले-आम की मजम्मत के तौर पर रविंद्रनाथ टैगोर ने अंग्रेज़ी हुकूमत का अता करदा सर का ख़िताब वापस कर दिया। बाद में भारतीयों ने इस कत्ले-आम की तहकीक का शदीद मुतालबा किया, जिसकी वजह से हुकूमत ने हंटर कमीशन मुकर्रर किया।
खिलाफत तहरीक। दुनिया के तमाम मुसलमान तुर्की के सुल्तान को अपना खलीफा यानी मजहबी रहनुमा तस्लीम करते थे। पहली आलमी जंग में तुर्की अंग्रेज़ों के मुखालिफ गिरोह में था। जंग में भारतीय मुसलमानों का तआवुन हासिल करने के लिए बरतानिया के वज़ीर आज़म ने यकीन दिलाया कि जंग के ख़ात्मे के बाद खलीफा की हुकूमत को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, लेकिन बरतानी जंग के इख्तिताम पर अपने वायदे से मुकर गया। इसकी वजह से मुसलमानों में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई। खलीफा की हिमायत में भारत के मुसलमानों ने जो तहरीक शुरू की, इसे खिलाफत तहरीक कहते हैं। गांधी जी ने महसूस किया कि अगर इस मसले पर हिंदू मुसलमान के इत्तेहाद में मुल्क गिर तहरीक शुरू की जाए तो हुकूमत राह रास्त पर आ जाएगी। इसलिए गांधी जी ने खिलाफत तहरीक का साथ दिया। हुकूमत से अदम तआवुन की तजवीज़ खिलाफत कमेटी ने कबूल की। इस ज़माने में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद ख़ास तौर से दिखाई देता है। तहरीक खिलाफत क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। पहली जंग अज़ीम में तुर्की ने बरतानिया के ख़िलाफ़ जर्मनी का साथ दिया। तुर्की की जंग में शमूलियत से हिंदुस्तान के मुसलमान परेशान हो गए कि अगर अंग्रेज़ कामयाब हो गए तो तुर्की के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाएगा। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों का साथ देने के लिए वज़ीर आज़म बरतानिया लॉयड जॉर्ज से वादा लिया कि जंग के दौरान में मुसलमानों के मुकामात मुक़द्दसा की बेहुरमती नहीं होगी और जंग के बाद मुसलमानों के खिलाफत को महफूज रखा जाएगा। जंग के ख़ात्मे के बाद बरतानिया और उसके इत्तेहादियों ने वादे की खिलाफ़ी करते हुए अपनी फ़ौजें बसरा और जद्दा में दाखिल कर दी। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों को वादा दिल, याद दिलाने के लिए खिलाफत का तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक तहरीक शुरू की, जिसे तहरीक खिलाफत का नाम दिया जाता है। ये तहरीक पाँच जुलाई 1919 को खिलाफत के मसाइल पर राय अम्मा की मुनज़्ज़म और मुत्तफ़िक़ा लाहे अमल तैयार करने के लिए मुंबई में ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी क़ायम करके दी गई थी, जिसके सदर थे सेठ छोटानी और सेक्रेटरी हाजी सिद्दीक वगैरह। तहरीक खिलाफत ने मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली और उनकी अम्मा का किरदार बहुत अहमियत रखता है। हाँ तो बच्चों, आज हमने तहरीक अदम तआवुन इस सबक के चंद नुकात का मुताला किया है। तहरीक अदम तआवुन क्या थी, जनूबी अफ्रीका में गांधी जी की कारकर्दगी क्या थी। उसके बाद जब गांधी जी हिंदुस्तान आए और यहाँ पर उन्होंने जो सत्याग्रह शुरू किया, इसके अंदर हमने सत्याग्रह क्या होता है, चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, अहमदाबाद में मज़दूरों की जद्दोजहद, रोल टैक्ट क्या था, उसके ख़िलाफ़ किस तरह से सत्याग्रह किया गया और जलियांवाला बाग कत्लेआम क्या था, इन तमाम चीज़ों का हमने मुतालिया किया। साथ साथ हमने खिलाफत तहरीक क्या थी इसके बारे में भी इस सबक़ में मुतालिया किया है। सबक़ के इस हिस्से में आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम अगले हिस्से के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। BMC Education Urdu standard एक चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि रोज़ आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगे।